आज नवरातरी का पांचवा दिन है नवरातरी के पांचवे दिन सकंद माता के आराधना की जाती है भगवान शीव और माता पार्वती के पुत्र कार्तिके एको सकंद के नाम से भी जाना जाता है भगवान सकंद को माता पार्वती ने प्रशिक्षित किया था इसलिए मा दुर्गा के पांचवे स्वरुप को स्कंद माता कहीत है एक पवरानिक कथा के अनुसार तारका सुर नाम के ग्राक्षस था जिसका अंद किवल शिव पुत्र के हाथों ही संभव था तब मा पार्वती ने अपने पुत्र स्कंद को युद्ध के लिए प्रशिक्षित करने के लिए स्कंद माता का रूप लिया था स्कंद माता से युद्ध प्रशिक्षिन लेने के बाद वगवन कार्थिकेई ने तारका सुर का अंत किया था माता को अपने पुत्र से अती प्रेम है यही कारण है कि मा को अपने पुत्र के नाम से पुकारा जाना उत्तम लगता है मान्यता है कि सकंद माता की कथा पढ़ने या सुनने वाले भक्तों को मा संतान सुख और सुख समपती प्राप्त होने का वर देती है